आखुनुन फ़ूर्ट यह ऐलो एडरिवन इस वीडियो में बात करने वाले हैं मैधर ऑफ कूलिंग ऑफ पावाट ट्राउन्सफार्मर्ण। दोस्तों ट्रांस्फार्मर में नहीं दो टाइबिक होती है cred एक एयर टाइब की कुलम रूट रूटि की ऊसी भी तोटी पारे होके चिंहीं में हुद्ध पर एक nem पुराईल नहीं जिसको बोलते हैं A-N cooling और second होती है air blast cooling ठीक है अब चलते हैं देख लेते हैं कि oil type cooling किस-किस type की होती है फ्रेंच देखिए यह है oil type cooling जैसे इसमें first है oil natural air natural cooling जिसको बोलते है O-N-A-N cooling अब फिर है oil natural air force जिसको बोलते है O-N-A-F cooling और third है oil natural water force O-N-W-F cooling और अपना fourth है oil force air natural O-F-A-N cooling और fifth है oil force air force O-F-A-F cooling और last है अपना oil force water force ठीक है जिसको बोलते है O-F-W-F cooling फ्रेंच जितने tap की cooling है अपने इसकी detail में बात करेंगे और इसमें क्या difference होता है इन सब cooling में उसको वह भी मैं बताऊंगा चलिए अब आपन देख लेते हैं सबसे पहले की air natural cooling क्या होती है फ्रेंच जो air natural cooling होता है उसमें देगे क्या लिखा है ता the transfer having small output 5 to 10 kVA and cooled by this method in this method the external surface is sufficient to dissipate the heat produced by the losses फ्रेंच इसका मतलब में ये है कि ये जो cooling होती है ये 5 से 10 kVA के transformer हमें अपने इस type cooling यूज़ करते है और इस cooling में ये होता है कि इसमें oil use नहीं होता है जो natural air होती है इसके थूरूफ अपन cooling कर सकते हैं इसमें पहले मैं फिल उता रहा हूं इसमें कोई भी oil वगरा use नहीं होता है और जो भी इसमें losses produce होते है ठीक है वो अपनी natural air से ठीक है dissipate हो जाते है जो यह डियाग्राम में देख रहे हैं आप यह एन कूलिंग एन एर फोर्स कूलिंग देखिए इसमें कोई वगार यूज नहीं होता है कि जो भी लॉस्स होते हैं यह डैसी बेट हो जाते हैं एर से ठीक है जो एक्मोस्पीर की एर होती है वैसी यह चोटे ट्रांसफर्मर की गर्देज कोई देख लेते हैं कि इयर बलास्ट कूलिंग कौन सी होती है ठीक है देखिए यह एर ब्लास्ट कूलिंग इसमें एक फॉर्स प्राइब क्या दिस टाइप अफूलिंग यह डैस्ट नियुज देना है इसके दिखाइब नबढ़ और यह तो कोई प्राइब धि यहां फ़र्ट है यहां दो आप लाज्ट करते हैं उसके कारण अब इसमा फॉर्थ है दस्ट आप फूलिंग इस लिमिटे टूद रांस्फार्म और वोल्टेज रेटिंग नौट एकसीड पचिस के वी एट फचिस के वीए से ज्यादा के ट्रांस्फार्म में यह कूलिंग यूज नहीं होती है ठीक है přिस जो यह एर ब्लास्ट कूलिंग है इसमें क्या होता अपन एक्ष्टरनल फोर्स यूज करते हैं कैसे बीस हो गया ब्रोवर्स हो गया कि इसमें क्या है एक तो यूज नहीं होता है दूसरे क्या होता है कि यह जो ट्रांसफार्मर्मर्मर्मर्मर्मर्मर्मर्मर्मर्मर्मर्मर्मर्मर्मर्मर्मर्मर्मर्मर्मर्मर्मर्मर्मर्मर्मर्मर्मर्मर्मर्मर्मर्मर्मर्मर्मर्मर्मर्मर्मर्मर्मर्मर्मर्मर्मर्मर्मर देखिए फ्रेंट्स यह है ड्राय टाइप के ट्रांसफार्मर का इंटर्नल पार्ट इसमें जो यह रेड कलर के देख रहे हैं यही वाइंडिंग होती है और जो नीचे यह मैंने ग्रीन कलर से ब्लिंग किया हुआ है ना देखिए यह है एयर फोर्स कॉलिंग के फैंस वगेर ठीक है इस के स्टाइप का फैंस होता है देखिए फ्रेंट्स यह इस टैप का होता है यह नीचे तरफ जो अब हमिने फोटूम दिखाए था नीचे तरफ लगा हुए होता है ठीक है इसको यूज करके अपन रैटाय ट्राइप के ट्रांसफार्मर को इसकी वाइंडिंग को ठंडा करते हैं ठीक है कोल्ड करते हैं ठीक है मात्र लेकिन ये यूज होता कि इसमें मात्र ये यूज होगा ड्राइट ट्राइब के ट्रांसफार्मर में इस टाइबी कुलिंग यूज होती है ठीक है फ्रेंट चलिए थोड़ सा इसके डिसएडवंटेज देख लेते हैं इस जैसे एक्जामपल इसका फिल्टर का मेंटेनस ठीक है बहुता है और मैंने पहले भी बता चुका हूं कि ड्राइप के ट्रांसफार्मर बहुत ही ज्यादा कॉस्ली होता है ठीक है अपने इस कंपे ओई कि ट्रांसफार्मर के कंपेर में ठीक है फ्रेंट अब आपने देख लेते हैं कि और टाइप की कूलिंग किस किस टाइप की होती है इसमें फैन का यूज नहीं होता है चलिए एक डाइग्राम आपको दिखा देता हूं इसमें कैसा क्या फंचन होता है देखिए इसमें जैसे लगते हैं आपको पता है जब गरम होता है तो उपर की तरप घंडायों ठ्क है तो जैसी इसमें वर्ट नटीन ठीक है डिक है तो वाइंडिक तो अपनी इस्καसे घंडी हो रही है अब जो और ऐल है किसे थंडा हो का मैं पता थताleşOO्ट hits aos ये भी तो पंस ये बाहरें पंप से कूल होता है याने इसमें water pump का use करते हैं तीक है किसके oil को cool करने के लिए अब अब बात कर लेते हैं o naf cooling की ठीक है इसको बोलते है oil natural air force cooling इस method में winding oil से cool होती है naturally और oil airs के force से cool होता है यहने Friends इसमें जो winding होती है वो oil के थ्रूप cool होती है और जो oil होता है एेर के force के थ्रूप cool होता है जैसे देखी इस diagram में देखी है जो ये इसमेंrit winding होगी इस trans际 इसके winding ëंदर oil होगा ठीक है ओइल तो ठीक है oil के क्राइन अपनी जो winding होती है वह अपनी प्रण्ट अपना इसमें कूल होता है तो अपना इसमें कूल होता है और जो ऑइल होगा वो एर नेच्रल से कूल होगा इसमें कोई फैन बगएर का यूज नहीं करते हैं अपना ओयल होता है तो फस्ट वाला को खीजेगा दूसरे वाले चेमबर में और सेकंड वाला पंप टैंके पिर से टानस्फार्मर ना क के वह धंडा हो जाएगा इसमें कोई भी फैन वगरा का एक्सटर्नल फैन वगरा यूज नहीं करते हैं इस में फ्रेंट साब अब बात कर लेते हैं अब दो करेंगे अब चलिए इसका मैं इसमें आपको क्लियर हो जाएगा फिर इसमें मैंने एक उपर एक पंप दिखाया नहीं है लेकिन जो अपना फ्लू होगा राइट हैं वो पंप के थ्लू होगा ठीक है फिर नीचे आपका जो पंप दिख रहा है न उस पंप के थूप अपने ओयल फिर ट्रांसफर्म में एंटर करेगा यहनिकी वैंडिंग जो कूल होगी थीचा तो अपने आपने के ऐल पंप के थूप कूल होगी और अपना जो वैंको बूद के फिर त्रू होगा और और यह बहुत जादा इंपोर्टेंट क्योंकि यह यूज होता है है घ् तो बोलते हैं OFAF cooling ठीक है इसका full pump होता है oil force air force cooling ठीक है इस में winding cool होती है oil pump से और oil cool होता है air pump से चलिए इसका diagram दिखा देता हूं तो आपको clear हो जाएगा फ्रेंट देखिए इसमें दो pump लगे है एक उपर लगा एक नीचे लगा ठीक है तो oil जो अपना है इस तरफ जाएगा right hand तरफ जाएगा heat exchanger में तो वह pump के थ्रू जाएगा तो यह अपनी जो winding cool हो हो रही है और जो oil जो इसमें आएगा ठीक है heat exchanger में तो आप नीचे देखिए इसमें फैन लगा हुआ है ठीक है तो यह fan rotate होगा तो oil अपना थंडा हो जाएगा इसलिए इसको बोलते है कि इसमें जो winding होती है वह oil pump से cool हो रही है और जो oil cool हो रहा है वह air pump से cool हो रहा है ठीक ठीक है देखिए इसमें फैन लगा हुआ है ठीक है और इसमें नीचे पंप भी लगा हुआ है तो फिर अपना थंडा होके फिर से अपना ट्रांस फार्मर में चला जाता है फ्रेंट इस वीडियो को देखने के बाद आप लोगो knowledge हो गया हुआ कि air type cooling क्या होती है oil type cooling क्या हो होती है और उसमें कौन-कौन से type होते है फ्रेंट अगर वीडियो से आप लोगो थोड़ा भी knowledge मिला हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक के लिए और फ्रेंट बैल आइकन भी दबाए जिसे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके फ्रें